ra你好 पावर एक्क्रमो मोटर गाथ कि व lacσηढते हैं लो भी चलता है इसी के साथ आपर इससे मोटर चल पानी जा रहा रहा है पर चाहिए लो पनी जा रहा चाहिए आपर न के सांथ शही है यह संते कि विचा कि झाल झाल यहां पर देखने को मिल जाता है इसी के साथ में यहां पर आपको देखने को मिलेगा हमने लिया है रिलायन्स का पाइप 1 इंची का जो की टेक्समो मोटर के साथ अटेच हो करके नल में ढिला जाएगा यहां स्टार्टर की हेल्प से हम लोग अपना मोटर स्टार्ट करेंगे यहां सिलेंडर ठीक है यह सिलेंडर नल को बेसिकली चलाएगा और यहां पर आप पीछे वायर भी देख सकते है और यहां पर हमने दो पुल्ली लिया है कभी हमको पाइप जोड़ना हुआ तो उसके लिए है बाकि इसका यूज होता है आपको दिखाएंगे और यह है फैन फैन बेसिकली यह जो पानी होता है वह खीच करके उपर हमको देता है ठीक है वही वह फैन है और इसके बाजो में है मेर मोटर चहां पर आप देख रहे हैं वायरिंग का काम चल रहा है ठीक है और यहां पर सबसे पहले आपको हम दिखाएंगे जो स्टार्टर है ठीक है अगर कभी भी प्रॉब्लम आएगा तो यह जो दू वाइट आप कंडेसर देख रहे हैं यही जातर उड़ता है ठीक है बाकी कुछ बेसिकली बहुत ज़्यदा प्रॉब्लम नहीं आता यह टेक्समो का वारंटी गारंटी जो भी कार्ड है और बाकी यह अतर जो भी इनके प्रॉडक्ट है उनका भी यहाँ पर आप देख लेजिए वो भी यहाँ पर आपको दिखा रहे हैं और बाकी चली शुरू करते हैं किस तरीके से हम लोगों को सेट अप करना है सबसे पहले जो भी मोटर है उसमें बिसिकली पानी डाला जाएगा स्वच क्लीन पानी आपको इसमें भरना होता है नट खोल लेजेगा दो तरफ में होता है तो नट खोल करके उसमें आपको सबसे पहले पानी डाल देना होगा और यह जो वाटर वाला पंप होता है जिसमें पानी भरा जाता है वो ज्यादा पाउरफुल होते हैं अब एक्छा ओयल पंप के ठीक है और यह है बिसिकली हमारा नल जिसके साथ आज हम लोग यह सब चीज करने वाले हैं एक्सपेरिमेंट ठीक है चलिए इसको खोलते हैं उखाडते हैं उसके बाद में लगाते हैं ठीक है और यहां पर वही काम चालू हो गया है ठीक है सबसे पहले जो भी इसका उपरी वाला हिस्सा है वो सब खोल करके आपको इसको निकालना होगा देखिए जाडियों से भी वीडियों हुमारी यूटूब पर देख रहे हैं तो प्लीज चेनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा अगर पसंद आए तो लाइक करिएगा और कितना इसका क्या प्राइज भी लगता है मैं आप को अंत में जरूर बता होगा और अगर आप वीडियों यहमारी फेस् हैं जो भी लगा हुआ है पुराना उस सभी को हमको सबसे पहले निकाल जा रहा है काफी मेनत का काम होता है निकालने में क्या होता है इसमें पाइप में पानी भरा होता है तो इसके लिए थोड़ा सा वजन पढ़ता है तो इसके लिए थोड़ा सा मसक्कत से निकलता है इसक बारवाला बाकी जो पाइप है वो एक बार निकल जाएगा फटा-फट फिर काम चालू हो जाएगा आगे का प्रोसेस चालू हो जाएगा तो अभी यह जो सिलेंडर है आप देख रहे हैं इसको हम लोग नलका सिलेंडर बोलते हैं और बाकी आपके इधर जो भी बोला सिलेंडर है इसी के हल्फ से पानी निकलता है तो यह जो आपने पतला वाला सिलेंडर का था वह इस जगह पर लगने वाला है अब आग आपको डीटेल में इसके बारे में बताएंगी और यह जो इन्धर है पूरी तरीके से निकल गया है और यहाँ पर देख लिजे जो सभ पर पड़ा हुआ है अब यहां पर प्रोसेस चालू होता है मोटर को लगाने का तो अब दोस्तों सबसे पहले जो प्रोसेस से वह सुरू हो जाता है मोटर को लगाने का तो मोटर को लगाने के लिए जो पाइप है ठीक है रिलांस का उसको सबसे पहले फैलाया जा रहा है जो पान को घीशता है तो सबसे पहले हम लोग इसको फिट कर देंगे ऑने प्टिंग जा रहा है साथ में चोटे से कपड़े का भी आपने देखाऊए इस्तमाल किया गया था तो उसके लिए यहां पर इस्तमाल किया गया है और यहां पर इसको काफ़ अच्छे तरीके से उसको कस्क कर दिया जाएगा उसकी और उसके बाद में अब यहां पर जितना भी आपको धिलना है जितना भी आपको पानी पानी में आपको मोटर डालना जीसे कि यहां पर 80 feet हमारे रिलांस की पाइप थी ठीक है और हमको यहां पर 50 फीट लेंगे करेंगे ताकि हमको पता चले कि भाई तिक हैं चोटा सा चिनहान लगा दिया अवर यहां पर हमने पंखीी reuse किया था तो पं히 तो यहाँ पर मोटर को फिट करने का प्रोसेस चल रहा है। और मोटर को बहुत ही ध्यान से फिट करना होता है। इसमें एक जैक होता है। जिसको हम लोग खांचा भी हिंदी में बोलते हैं। तो उस खांचे नुमा कार को उसमें ही आराम से ठीक है एक साइज के ठीक है वो देख करके आपको उसको सेट करना होता है उसके जैक को उसके खांचे को देख करके ही उसको फ्रेट करना होता है तभी जो मोटर होता है उसको गुमाता है और वो फंकी जो होता है वो पानी लेक करके हमको बाहर देता है तो इस प्रकार से चीज आपको करनी होगी उसके बाद में काफी अच्छे तरीके से आप क्या करिए इसको आप टीक है नट बोल्ड को टाइट कर लीजिए तिक अच्छे से ध्यान से क्योंकि यह क्या होता है यह पर्मानेट लिए अपकाम है वह काफ और आथा पूस्थिस तरीके से ध्यान से बानें ठीक है तियो ओड है ज़ो है वह तो इस सकर थेह गाया है ता कि यहां पर उसको टेप भी लगा दिया जा रहा है तकि डे टाइम ओंदर ना हो जाए तो कुछ इस तरीके से आपको भी करना होगा ठीक है और बहुती साउधानी पुरुवक आपको अब क्या करना होगा यह जो मोटर है वो आपको अपनी जो भी बॉरिंग है उसमें आपको ढालना होगा सबसे पहले यही डाला जाएगा उसके बात में जो हैंड-pump का जो भी वोचन वायर यह सब यहाँ पर देख लीजी कुछ इस तरीखे से इसको बोरिंग में ढीला जा रहा है थीकire और यह पर देख लीजे कुछ तरीखे से बोरिंग में and heal करके आपको क्या कर देना होगा सिंपल सा आपको उसको बजा देना होगा यानी दालने से पहले यहां पर कट लगा लेना है यहींा से आपका इसी ब्लेक वाला पाइप है और यो टोचन वायर एisiert यहां सभात सेंसे सब्सक्राइब तो यहां पर कट किया जा रहा है दो सींगल थेक्ट लाइन की देख करना है यहाँ पर आप देख लिए साइड से भी आप देख लिए आपको भी दिख जाएगा देख लिए साइड से भी आपको देख लिए लाइट दिख रहा है ठीक है और उसके बाद में आप इसको क्या करिए हाथ होड़े की हेल्प से ठीक है हाथ होड़े की हेल्प से आप किया जाएगा अब यह तो सब विवस्ता हो गई हमाने लोगों की मोटर सब कुछ निकालने की सब विवस्ता हो गई अब यहां पर हमको जो हमारी जो नल की विवस्ता है वो करनी पड़ेगी तो यहां पर वही जो नल की विवस्ता है वही की जा रही है तो यह जो पुरानी व सिलेंदर में बहुत जार डिफरेंस नहीं है काम दोनों का सेमी है ठीक है बट यह थोड़ा सा है कि वह जो सिलेंडर है जो क्या है वह मोटा सा होता है ठीक है उसकी चोडाई होती है जादा होती है इसके लिए हम उसको इस समय धिल नहीं सकते क्योंकि अल्रेडी यहाँ पर एक इंची की पाइप गई है और मोटर गई है तो इसके लिए यह सिलेंडर हम लोगों को खरेदना पड़ता है जिसकी प्राइस लगबग 1100 से लेकर 1200 तक मिल जाती है देख लिजे यह देखी यह आपको यह पतले में मिलेका थोड़ा सा लंबाई में मिलेगा थोड़ा सा डिक है तो यही इसमें थोड़ा डिफ्रेंस होता है इस एसली जयालग तो इसको भी लगा लेजी अच्छे तरीके से इसको आप अपने जो लोहे के पाइप है इसको में आप फिट कर लिजिए यहां पर भी एक कपड़े का हमने यूज किया है ताकि किसी भी प्रकार की लीकेज इन फ्यूचर देखने को ना मिले अच्छे तरीके से जाम हो जाए इसको सेटिंग करने के बाद आपको राड भी लगा देना है और इसकी जो भी आप वारसल वारसल है वह भी आप देख लीजिए अच्छे से चेक कर लीजिए किसी प्रकार की दिक्कत ना हो ठीक है नल जलाते टाइम तो वह सब भी आप यहां पर ध्यान रखिएगा और उस रहे हैं यहां पर सावधानी रखनी है यहां पर देखे लेजिए किस तरीके से यहां पर उडूह नहीं करने का चांस होता है यह सब डर होता है मोटर में धकल लगने का चांस होता है तो बहुत सरे इसमें मिस्टेक्स भी हो सकते हैं तो बहुत ही सावधानी पुरुवर ये काम करना होता है साथ में इसके राट से आपको लगाने होते हैं तो यह राट से लगाने में फ्रूबा सा मेहनत होता है तो इसको बहुत ही सावधानी से करना होता है उपर 10 feet का difference रखिए ठीक है motor के जो motor आपका नीचे गया है और यह जो cylinder जा रहा है उसके 20 में कम सकम 5 feet या फिर 10 feet 10 feet जेंगे तो best रहेगा ठीक है उसके बाद में यहाँ पर ढिलने का यही process चल रहा है बाकी अच्छे साउधानी के साथ आपको काम करना पड़ेगा और यह अभी यह जो पाइप लग रहा है यह लास्ट वाला पाइप है और यहां पर आप ऊपर देखेंगे इसमें वह नल का और यही हम लोगों को आगे लेकर के आना है और यह जो लास्ट वाला पाइप होता है इसको ध्यान से डालेगा जो मैंने आपको गैपिंग बताया था वह गैपिंग होना चाहिए वह सब बहुत ही जरूरी है मेरे केस में क्या हुआ था कि जो गैपिंग थी थोड़ा कम हो गय है तो कोई दिक्कत नहीं है ठीक है और यहां पर मेरा बोर कम है इसके लिए यह सब प्रॉब्लम आ रही है ठीक है और यहां पर देख लिजी यही जो मैं आपको बोल रहे थे पांच फिट का गैपिंग बढ़ाने के लिए हमने थोड़ा सा और इसको टोचन वायर को धील कर है ठीक है यही हमने यहां पर ब्लैक वाले पाइप को थोड़ा सा और अंदर डाला उसके बाद में फिर से हमने यह जो भी सिस्टम है नलका वो भी मैंने डाला ठीक है तो पांच फिट का बेसिकली हमारे इस में डिफरेंस है आप 10 फिट का कर सकते है अगर आपकी जो बोर ह है वो थोड़ा सा और गारा है तो ठीक है तो मेरा 60ओ फिट का था ठ inclu घुथा तो मैंने 60 और 50 के थोड़ा सा ऊपर ये बैक वालना रख द IT और ये उसके पांच फिट पर रख दिया ठीक है तो बिसिकली है और यहां है आप पर इसको यह उच्छे साब लपेड सकते हैं क्य सब चला गया है नल भी लग चुका है इन सब को आप बहुत ही आराम से आप कर सकते हैं और नल का नट भी आप लगा दीजिए अब बिसिकली नल के ऊपर का जो भी सिस्टम है वो भी सेटिंग करने का टाइम आ गया है और उसको सेटिंग यहाँ पर करके आप फ्री हो सकते हैं वह भी आप यूज कर सकते हैं ठीक है जश्ट सपोर्ट के लिए किसी प्रकार की फ्यूचर में प्राव्लम ना आए उसके लिए एक क्लिप भी आप ले सकते हैं ठीक है यह क्लिप हमको साथ में ही दिया गया था ठीक है और इस पूरे सेटप को करने में लगबग आपको 15 य सोल के बीच में ही आपका सबकुछ काम नीपड़ जाएगा ठीक है मेरा यहां पर सोल के करीब यहां पर पहुझ गया था जो भी प्राइस था और बाकि यहां पर मिस्त्रियुस्त्री का चार्ज और सबकुछ लेकर कि यहां तक ठीक है आपको इतना बज़ट लग सकता इस सेटब करने और फैनल के ऊपरी वालै जो इसका सेटब किया जा रहा है और यहां प्रेंडल होता उसके साथ यहां पर अटेश किया जा रहा है उसके बाद में ड़ल चलू हो जाएगा उसके बान में हम लोगों को finding करनी होगी सेटिंग होगी तरफ हैंर तो भी हैंडल प्लेंडर से नए वाले से तो देख लेजी हाँ पर पानी आ रहा है थोड़ा सा गंदा है क्योंकि अभी यह लगाया गया है हाल फिलाल में तो इस कारण यह सीज अपको दिखाई दे रही लेकिन चलती चलते यह बहुती अच्छे से काम करें तो यह तो नल तो बहुती अगरण पर बहुती मिल जायेगा जो भी कलर होता है वही कलर के सामने आपको ही सेटिंग करना होता है और कुछ नहीं होता है बाकि अगर आपको 3HP motor का full review देखना है तो मैं आपको वीडियो एक आई बटन में दे दूँगा आप वो देख लीजेगा इसी के साथ अगर आप ठीक है अगर आप कर सकते दूसोपचास यह हाँ दूसोपचास के अंतर गती है और उसके बाद में आप हम लोग चल रहे हैं टेस्टिंग करने यह स्टार्ट का बटन यह स्टॉप का ठीक है यह चालू करते हैं और सीधे चलते हैं अपनी मोटर के पास यह देख लीजिए यह देखें यहाँ पर पानी आ रहा है ठीक है किस तरीके से पानी देख लीजिए ठीक है यहाँ पर पानी का फोर्स देख लीजिए हम आपको अलग-अलग इंगल से दिखा दे रहे हैं कि यह वन हास पावर टेक्टिमों मोटर का इसे पानी यहाँ पर दे रहा है और कुछ इस तरीके का इसका फोर्स है फोर्स देखिए लंबा जा रहा है मतलब प्रेशर इसमें है ठीक है अब चलिए बापको दिखाते हैं नल भी चलता है इसी के साथ में यहाँ पर इस से मोटर चल रहा है उदर पानी जा रहा है वहां पर पानी जा रहा है और अब यहां पर देखिए नल के साथ सब्सक्राइं कर दोनों साथ में work कर रहे है घझ अपरी कि आषैं से प्रषैं से पिलोग झाली और स्थब्से प्रड़ाइं से अवग झाली रपको कि या रज़ा एकिछ भी आज़ कि नवगगी झाली कि नवग।